Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर PCS Special Daily GK की सीरीज चल रही है। आज आपकी तारीख है 15 अगस्त। आज के वीडियो में हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। अगला है, हरिहर और बुक्का मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन थे। देखिए, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी, जो पांच भाइयों के परिवार से संबंध रखते थे। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अब देखिए, यहां बताया गया कि हरिहर और बुक्का मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन थे। तो देखिए, यहां पर सेकंड वाला कथन यह भी सही है। ये लोग जो थे मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन थे। देखिए, एक पौराणिक कथा के अनुसार हरिहर और बुक्का वारंगल के काकतीयों के सामंत थे और बाद में आधुनिक कर्नाटक में कंपली राज्य में ये मंत्री बने। जब एक मुस्लिम विद्रोही को शरण देने के लिए मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा कंपली को उखाड़ फेंका गया तो दोनों भाइयों को कैद कर लिया गया और इस्लाम में परिवर्तित कर दिया गया और विद्रोहियों से निपटने के लिए इन्हें नियुक्त किया गया। तो इसका मतलब यह है कि ये मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन थे। तो यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो यहां पर आपका सही आंसर है पहले का सी वाला, यानी एक और दो दोनों। दूसरा प्रश्न है आपका, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में भारत आया था? हरिहर, बुक्का प्रथम, देवराय, देवराय द्वितीय। देखिए, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक जिन्होंने भारत में और बाहर व्यापक रूप से यात्रा की थी, देवराय द्वितीय के शासनकाल में इसने विजयनगर का दौरा किया था। तो यहां पर आपका सही आंसर है सेकंड का डी वाला। अब्दुल रज्जाक विजयनगर को दुनिया में कहीं भी सबसे शानदार शहरों में से एक मानता है जिसे उसने देखा या सुना था। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस सातवाहन राजा ने पश्चिमी मालवा और बरार पर विजय प्राप्त की? सिमुक, श्री सतकर्णी, कृष्ण, हाल। देखिए, सिमुक जो है ये सातवाहन शासन का संस्थापक है, यानी ये कौन है? ये संस्थापक है। उसका उत्तराधिकारी कृष्ण हुआ, यानी इसका उत्तराधिकारी जो था ये कृष्ण हुआ था, जिसने पश्चिम में नासिक तक अपने राज्य का विस्तार किया। और इसका जो उत्तराधिकारी है, कृष्ण का उत्तराधिकारी जो है, तीसरा राजा जो है श्री सतकर्णी हुआ है। तो श्री सतकर्णी इसने पश्चिमी मालवा और बरार पर विजय प्राप्त की और इसने अश्वमेध यज्ञ भी किया। तो यहां पर आपका सही आंसर है तीसरे का बी वाला।
चौथा प्रश्न है आपका, बहमनी साम्राज्य के संदर्भ में तराफ शब्द का क्या अर्थ है? प्रांत, कर, हथियार, सेना। देखिए, बहमनी साम्राज्य में तराफ शब्द का अर्थ जो है प्रांत से है, तो यहां पर आपका सही आंसर है यहां पर चौथे का ए वाला, यानी प्रांत। पांचवा प्रश्न है आपका, विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से विकल्प सही सुमेलित हैं, यहां पर आपको बताना है। देखिए, यहां पर कोई विकल्प सही सुमेलित है उसको आइडेंटिफाई करना है। स्थल, उपजिला, ग्रामा, गांव, मंडलम, प्रांत, नाडु, जिला। देखिए, यहां पर आपके सभी के सभी विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में जितने यहाँ पर युग्म दिए गए हैं सभी सुमेलित हैं, सही सुमेलित हैं। स्थल यानी उपजिला, ग्रामा का मतलब गांव, मंडलम का मतलब प्रांत है और नाडु का मतलब जिला है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा पांचवें का डी वाला, यानी एक दो तीन चार। छठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस शहर को पूर्व का सिराज कहा जाता है? लखनऊ, झांसी, जौनपुर, वाराणसी। देखिए, जौनपुर शहर को पूर्व का सिराज की संज्ञा दी गई है। शर्की सुल्तानों ने जौनपुर को अपनी राजधानी बनाया था और इन्होंने वहां पर शानदार महलों, मस्जिदों और मकबरों से इसे सजाया है। शर्की सुल्तान शिक्षा और संस्कृति के महान संरक्षक थे। जौनपुर में कवि, विद्वान इकट्ठे हुए और उस पर प्रकाश डाला। समय बीतने के साथ जौनपुर को पूर्व का सिराज कहा जाने लगा। तो यहां पर आपका सही आंसर है छठवें का सी वाला। सातवां प्रश्न है आपका, जैनुल आब्दीन के संदर्भ संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही है। पहला है, कश्मीर के शासक जैनुल आब्दीन ने गौहत्या को समाप्त कर दिया था। उन्हें महान सुल्तान बडशाह कहा जाता था। देखिए, जैनुल आब्दीन का जो टाइम पीरियड है ये 1420 से लेकर 1470 के बीच का है। इन्हें कश्मीर के मुस्लिम सम्राटों में सबसे महान माना जाता है। वह अपने पूर्ववर्तियों के विपरीत अपने धार्मिक दृष्टिकोण से उदार थे। अपने शासनकाल में उन्होंने जजिया और गौहत्या को समाप्त कर दिया और हिंदुओं की इच्छा का सम्मान करने के लिए सती पर जो है प्रतिबंध वापस ले लिया था, सती प्रथा पर प्रतिबंध भी वापस ले लिया था। तो यहां पर आपका पहला वाला जो है कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन ये भी सही है। देखिए, जैनुल आब्दीन को अभी भी कश्मीरियों द्वारा बड़शाह, बड़शाह का मतलब होता है सुल, महान सुल्तान, तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है, उन्हें महान सुल्तान या बड़शाह कहा जाता था और आज भी कश्मीरी जो है इन्हें इसी नाम से पुकारते हैं। तो यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सातवें का सी, यानी एक और दो दोनों।
आठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। बेसरा सूफीवाद की एक शाखा है जिसमें सूफी इस्लामी कानून से बंधे होते हैं। बासरा सूफीवाद की एक शाखा है जिसमें सूफी इस्लामी कानून से बंधे नहीं हैं। देखिए यहाँ पर बात करें सूफीवाद की, तो सूफीवाद एक महत्वपूर्ण अवधारणा है जिसने मध्यकालीन भारत में धर्मों को आकार दिया और यह इस्लाम का एक रहस्यमय रूप है जो ईश्वर की आध्यात्मिक खोज पर केंद्रित है। सूफी आदेश मोटे तौर पर दो वर्गों में विभाजित हैं, बासरा और बेसरा। बासरा का अर्थ होता है यानी जो इस्लामी कानून सरा का पालन करते हैं, और बेसरा का मतलब होता है यानी वे लोग जो इसे फॉलो करने के लिए बाध्य नहीं हैं। तो यहाँ पर आपके कथन एक और दो में जो चीजें लिखी गई हैं, बताई गई हैं, वो उल्टी लिखी गई हैं। यानी बेसरा की जो विशेषताएं हैं वो बासरा में लिख दी हैं और बासरा की विशेषताएं बेसरा में लिख दी हैं। तो यहाँ पर आपके दोनों ही कथन जो है गलत हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा आठवें का डी वाला, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। नौवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित सूफी संतों में से किसे चिराग दिल्ली के नाम से जाना जाता था? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, नसीरुद्दीन महमूद, फरीद उन उद्दीन। देखिए चिश्ती आदेश भारत में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती द्वारा स्थापित किया गया था, जो पृथ्वीराज चौहान की हार और मृत्यु के तुरंत बाद ये ग्यारह सौ बानवे के आसपास भारत आए थे। यहां पर बात करें किसे चिराग दिल्ली के नाम से जाना जाता है, तो नसीरुद्दीन महमूद को चिराग दिल्ली के नाम से जाना जाता है। हालांकि चिश्ती संतों में सबसे प्रसिद्ध निजामुद्दीन औलिया और नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली, ये दो लोग हुए हैं, लेकिन यहां पर चिराग दिल्ली को यानी चिराग दिल्ली जो नसीरुद्दीन महमूद को कहा जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है नौवें का सी वाला। दसवां प्रश्न है आपका, हकीक हिंद ग्रंथ का लेखक कौन था? अमीर खुसरो, अब्दुल वाहिद बिलग्रामी, इब्न ए अरबी, मलिक मोहम्मद जायसी। देखिए तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के दौरान हिंदी गीतों का उपयोग इतना लोकप्रिय हो गया कि एक प्रख्यात सूफी अब्दुल वाहिद बिलग्रामी ने हकीक हिंदी ग्रंथ लिखा, जिसमें उन्होंने सूफी रहस्यवादी शब्दों में कृष्ण, मुरली, गोपी, राधा, यमुना आदि जैसे शब्दों को समझाने की उन्होंने कोशिश की है। तो ये है अब्दुल वाहिद बिलग्रामी। तो यहां पर आपका सही आंसर है दसवें का बी वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।